तो दोस्तों जेल कोई नहीं जाना चाहता, लेकिन मेरे कुछ दोस्त हैं जो ऐसा बोला करते थे कि भाई अगर काम धंधा सही ना चले तो खाने के लिए भाई जेल चले जाओ, कुछ ऐसे काम कर लो कि जेल चले जाओ और वहां पर तुम्हें गुड़ चने मिलते हैं जिससे बॉडी बन जाती है। <laughs> देखो ऐसी बॉडी किसी को नहीं चाहिए, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। पर मैं आज यहां पर बात करने वाला हूं ऐसी चीजों के बारे में जिन्हें आप google पर सर्च करेंगे तो शायद आप जेल जा सकते हो। मैं बात करने वाला हूं इलीगल पॉर्न क्या, पॉर्न क्या होती है और गवर्नमेंट एक्चुअली बैन, मतलब पॉर्न को बैन करना क्यों चाहती है, ये वजह क्या है। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या क्या नहीं आपको सर्च करना। कोई भी इलीगल पॉर्न, मतलब देखो पोर्नोग्राफिक कंटेंट भारत में गैरकानूनी नहीं है, आप उसे देख सकते हो। इसको बनाना और डिस्ट्रीब्यूट करना, मतलब मैसेज में, जैसे ऐसे आपने कुछ ऐसे कुछ बनाया है और आप पूरा सब लोगों को बांट रहे हो खुशी से दिल खोल के, ये गलत है, तो ये आप नहीं कर सकते। लेकिन कहीं और दूसरी कंट्री में अगर कुछ ऐसा बना हुआ है आप उसे देख सकते हो अकेले में, प्राइवेसी का आपको पूरा राइट है, आप जो कुछ भी देखो। लेकिन देखने में भी कुछ ऐसी कैटेगरीज हैं जिन्हें आप नहीं देख सकते। और हमारे भारत सरकार ने कुछ ऐसे नियम बनाए कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी, मतलब कि जिसमें बच्चे और माइनर इन्वॉल्व हैं या किसी को फोर्स करके कुछ चीजें रिकॉर्ड की गई हैं, इस तरह की वीडियो आप नहीं चला सकते, ना ही आप उसे होस्ट कर सकते हो, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो और ना ही प्राइवेसी में देख भी सकते हो, क्योंकि ह्यूमन राइट्स को कह लो या कानून के तौर पर कह लो, ये गलत है। <laughs> ये चीजें इससे बिल्कुल दूर रहना है। तो अगर आप ऐसी चीजें सर्च कर रहे हो, या तो आपको पता है ना ऐसी चीजें बहुत गैरकानूनी जो पुलिस केसेस होते हैं, बहुत सारे जो केसेस होते हैं उनकी वीडियोस वायरल होती हैं, तो लोग उन्हें google सर्च करते हैं कि भाई चलो इसका वीडियो लीक हुआ, इसका वायरल वीडियो लीक हुआ, ये हुआ। अगर आप इन्हें सर्च भी कर रहे हो ना, और अगर वो केस पुलिस के हाथ में है, साइबर के हाथ में है, तो सीधा जेल जाओगे, आपको कोई नहीं बचाएगा। अगली चीज जो आपको google पे सर्च नहीं करनी चाहिए कि भाई कोई भी ऐसा एक्सप्लोजिव या कोई भी ऐसी घातक चीज जो बहुत डेंजरस है, या कोई भी ऐसी विधि, ऐसी कोई भी चीज आप सीख रहे हो और google पर सीख रहे हो, हालांकि मिलेगी नहीं, लेकिन आप एजेंसीज के रडार में आ जाओगे कि भाई ऐसी चीज आप सीख क्यों रहे हो। जैसे कि आ, जैसे मेरा फैमिली बैकग्राउंड थोड़ा मिलिट्री का है, पैरामिलिट्री फोर्सेस का है। अगर कोई पैरामिलिट्री फोर्सेस का इंसान सर्च करता है कि how to operate an A K forty seven, right, army के लोग हैं उनको तो ट्रेनिंग होती है, और फिर भी अगर वो किसी वेपन के बारे में जानना चाहते हैं, पुलिस के लोग, स्पेशल फोर्सेस के लोग, तो ये अच्छी बात है, मतलब वो अप, अपने आप को तैयार कर रहे हैं, उन लोगों को जरूरत है, उन लोगों को आर्म्स एंड वेपन्स के बारे में पता होना चाहिए, तो ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उन लोगों को तो काम ही गन का है भाई। आर्मी, अगर पुलिस गन नहीं चलाएगी, आर्मी गन नहीं चलाएगी तो कौन चलाएंगे? <laughs> बउआ साइड वाला नहीं ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कोई नॉर्मल इंसान इन चीजों को सर्च कर रहा है तो ये थोड़ा सा अलार्मिंग हो सकता है और एजेंसीज की नजर में आ सकता है कि भाई ये इंसान एक नॉर्मल, ये इंसान एक डॉक्टर है, लेकिन ये 47 चलाना क्यों सीख रहा भाई? वो तेरा क्या काम है ओए? <laughs> तू डॉक्टर की आड़ में कुछ और भी कर रहा है क्या? <laughs> अरे आपका कुछ साइड बिजनेस भी है क्या? तो ऐसे ऐसे लोग पकड़े जाएंगे। तो ऐसे गलत चीजें सर्च नहीं करनी चाहिए। यहां पर कुछ एक्सेप्शंस हैं, मैंने आपको बता दिए, जो अथॉरिटीज के लोग हैं या स्पेशल फोर्सेस के लोग हैं उन लोगों के लिए थोड़ा एक्सेप्शंस है, लेकिन एक नॉर्मल इंसान अगर ऐसी चीजें सर्च कर रहा है तो भी वो जेल जा सकता है या उनको इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया, बुलाया जा सकता है। ऐसे कुछ सेंसिटिव एरियाज हैं इंडिया में जहां पर ये बहुत ज्यादा नजर रखी जाती है। आपको पता होगा Facebook पर भी बहुत सारी क्वेरीज आती हैं भारत सरकार की, लगभग 500 से 600 आती हैं महीने के बेसिस पे कह लो, हफ्ते के बेसिस पे कह लो, उन लोगों की जानकारियां लेने के लिए जो इस तरीके के सर्च करते हैं Facebook पर या google पर। Facebook और google पर ऐसे बहुत सारी कैंपेन चलती हैं जहां पर बरगलाया जाता है नौजवानों को, उनको ऐसी टीमों में शामिल कराया जाता है, लड़कियां बनकर आते हैं लोग और अलग-अलग गलत ऑर्गेनाइजेशन में लोगों को वहीं से हायर कर लेते हैं। तो इस तरह की चीज़ें चलती हैं। तो इसीलिए जो ऐसे एजेंसीज होती हैं, जो सीक्रेट सर्विसेज होती हैं, इंडिया में भी होती हैं, वो इन चीज़ों पर नज़र रखती हैं। तो ऐसी चीज़ें आपको बिल्कुल भी सर्च नहीं करनी, भले आदमी बनो और अच्छी चीज़ें सीखो, ये सब मत सीखो। अगर आप google पर बैंक का कस्टमर केयर का नंबर ढूंढ रहे हो ना, <laughs> भाई आपसे कोई आलसी आदमी नहीं है। <laughs> अरे मेरे दोस्त, google पर कोई भी चीज़ कोई भी डाल सकता है, google कोई बैंक का अधिकारी नहीं। तो ऐसा हो सकता है कि किसी ने कुछ रिव्यू में या किसी में गलत कस्टमर केयर का नंबर डाल दिया हो और वो कोई कस्टमर केयर का नंबर ना हो, वो कोई मतलब ऐसे जालसाज का नंबर हो, उसे आप कॉल करके अपनी बैंक की प्रॉब्लम बताओगे तो वो आपसे आपका पिन विन सब कुछ पूछ लेगा और फिर आपके पैसे चले जाएंगे, गायब हो जाएंगे। तो google पर कस्टमर केयर का नंबर कभी भी सर्च नहीं करना चाहिए और बैंक के कस्टमर केयर का तो बिल्कुल भी नहीं। या किसी भी ऐसी सर्विसेज का जो फाइनेंशियल सर्विसेज जिसमें इन्वॉल्व है उसको आपको नहीं करना चाहिए सर्च google पर, ठीक है? क्योंकि अगर आप करते हो तो फिर आप ऐसे इंसान तक पहुंच जाओगे जो एक करेक्ट मतलब इंसान नहीं है, आपको वो गलत जानकारी देगा। सेल्फ इंजरी को भी अगर आप सर्च करते हो, कुछ लोग ऐसा होते हैं ना, कुछ खुद को ही नुकसान पहुंचाने की चीज़ें या ऐसी गलत चीज़ें google पर सर्च करते हैं, तो वहां पर सबसे पहले ये आता है कि मदद आप तक पहुंच सकती है, आप इस नंबर पर कॉल करो। कई लोग डिप्रेस्ड हो जाते हैं या ऐसे हो जाते हैं जो खुद को नुकसान पहुंचाने के लिए google पर सर्च करते हैं, तो वहां पर सबसे पहले ये आता है कि आप हेल्प ले लो। और ये सही बात है, अगर आपके दिमाग में ऐसी कोई चीज़ आती है कि आप सेल्फ इंजरी कर रहे हो या कुछ ऐसा गलत है, गलत कर रहे हो, तो सबसे पहले आपको मदद लेनी चाहिए एक डॉक्टर की, अपने पेरेंट्स की, इन सब लोगों की। ये सारी चीज़ें आपको google पर सर्च नहीं करनी चाहिए। तो मैंने बता दिया आपको कि क्या मोटा मोटी चीज़ें हैं जो google पर सर्च नहीं करती। इसमें कुछ और भी चीज़ें हैं जो हम बहुत नॉर्मली करते हैं, हालांकि इसके लिए किसी को सज़ा तो नहीं होती है, लेकिन ये गैरकानूनी ही होता है। पायरेटेड मूवीज़, अगर आप <laughs> सेंसर बोर्ड वाली कॉपी देखते हो या हॉल रिकॉर्डिंग देखते हो या मूवी लॉन्च होने के तीन दिन बाद ही आपके घर में आ जाती है फ़िल्में और आप देख लेते हो। बॉलीवुड की जितनी भी लुटिया डूब रही है, जिसमें आधा आप, आधा हाथ आपका है और पूरे पैर आपके हैं। तो दोस्तों ये है तो गैरकानूनी वैसे। देखो मूवीज़ ऐसे डाउनलोड करना है गैरकानूनी, लेकिन भारत में चलती हैं चीज़ें। अब इसको हम मतलब सही नहीं बोल सकते, बट ये चलती है। हम यहाँ पर कोई मॉरल पुलिसिंग करने नहीं आए, बट एक सही गलत हमारा बताना काम है। बाकी आपकी मर्ज़ी जो भी करो यार, गलत काम करोगे तो आप जेल जाओगे, मैं थोड़ी जाऊँगा। <laughs> सही काम करोगे तो आप एक अच्छा वो बनोगे, मैं थोड़ी बनूँगा। <laughs> मेरा काम बस बताना है, मैं तो चलो तुम्हारी मर्ज़ी जो मर्ज़ी करो। अब हम यहाँ लास्ट में फिर से बात करते हैं इलीगल पॉर्न के बारे में। बहुत लोगों का ये भी मानना है कि ये सारी चीज़ें अभी भी वेब पर हैं, अभी भी है। मैं मानता हूँ इस चीज़ को है, इंटरनेट पर कोई चीज़ एक बार चली जाती है तो वो हटती नहीं है कभी। इसकी दो चीज़ें, दो वजह हैं। पहली कि वो चीज़ें फिर मल्टीपल मिरर्स बन जाते हैं उसके, मतलब कि अगर कोई एक साइट पे होस्टेड है तो वो और भी साइट्स पर हो सकती है। कई सारे वेबसाइट्स के कंटेंट इंडेक्स्ड होते हैं, मतलब वो नजर आते हैं, उसे सर्च कर सकते हो। कुछ ऐसे कंटेंट होते हैं जो इंटरनली सर्वर पर पड़े रहते हैं और वो इंडेक्स नहीं होते, मीन्स उन्हें आप सरफेस वेब पर देख नहीं सकते, बट वो स्टोर्ड है। सो इस हिसाब से देखा जाए तो वो कभी हटेंगे नहीं जब तक उस सर्वर पर कोई डेटा रिप्लेस नहीं कर दिया जाता। अब ये सेम चीज और भी लागू होती है कि भाई ऐसे बहुत सारे सर्वर हैं जिन पर कभी डेटा रिप्लेस किया ही नहीं गया होगा। जो अगर चार टेराबाइट का सर्वर है जो कभी भरेगा ही नहीं, जिसमें वन वन के बी की फाइल जा रही है, तो वो ऑब्वियसली जो फाइल पहले स्टोर हो गई है वो तो वहां रहेगी, सो वो कभी जाती ही नहीं है, ठीक है। <laughs> तो ये आपको ध्यान देने वाली बात है दोस्तों। ये मैंने बता दिया आपको क्या सर्च नहीं करना चाहिए, क्या सर्च नहीं करना चाहिए, क्या सही है क्या गलत है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं बोला आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and.